मैं हरियाणा के नूंह ज़िला से आया हूँ और ये बच्चे सब हमारे ही बच्चे हैं। मैं भी पूर्व सैनिक हूँ और मेरा मकसद ये है कि इन बच्चों को,
ये मकसद तो आपका जनता ब्रिगेड पार्टी भी है,
ये जनता ब्रिगेड पार्टी है, ये पूर्व सैनिकों की ही पार्टी बनाई है हम लोगों ने। ये पार्टी बनाने की नौबत तो इसलिए आ रही है क्योंकि जब नरेंद्र मोदी जैसे नेतृत्व करने वाले व्यक्ति अगर इन नौजवान सैनिकों के, भारत का युवा बैठा है यहाँ पर, जिन्होंने बहुत सारी हैडल्स पार करके और अपने आप को इस मुकाम पर लेकर के खड़ा किया है कि वो बिल्कुल फिट है, लेकिन इनको फिट होते हुए भी इनको पीछे धकेल दिया। तो ये जो कानून लाए Agniveer की, तो मैं तो ये कह रहा हूँ ये नौजवानों के लिए Agniveer क्या, तो सदनवीर भी होने चाहिए, उनके लिए भी चार साल की योजना होनी चाहिए। वो संसद में अस्सी अस्सी साल तक क्यों बैठे हैं?
लेकिन आपको एक बात बताऊं लालचंद जी, मैं एक बात आपको ये बताऊं कि Agniveer योजना की परीक्षाएं जब हो रही थी, भर्ती प्रक्रिया, तो मैं वहां पर गया था।
जी
वहां तो युवाओं की इतनी बड़ी संख्या, इतना ज़्यादा और जोश भी दिखाई दिया। ऐसा तो है नहीं कि बच्चे वहां गए नहीं भर्ती के लिए, अब तो वो सेलेक्ट हो गए, अब वो नौकरी में जाने के।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इसका परिणाम थोड़ा आएगा। यानी कि वो हमारे यहाँ कहावत है कि ना, नाई जब बाल काटता है तो वो पूछ रहा है, बोला भाई कितने कितने बड़े, बोला भाई थोड़ी देर में सामने आ जाता है।
हाँ, वो सामने आए। हाँ,
तो ये Agniveer का भी रिजल्ट जो है आपके सामने आ जाएगा, क्योंकि जो सेना में भर्ती होते हैं तो चार साल के अंदर एक जो सैनिक बनता है वो सैनिक बहुत लोहे के चने चबाने जैसा कार्य होता है। सैनिक ऐसे नहीं बन जाता कि भाई कुर्सी पर बैठ करके या किसी बंद कमरे में बैठ करके एक सैनिक बन जाए।
अरे दुनिया के तमाम मुल्कों में कहते हैं कि इस तरह की व्यवस्था,
वहाँ की जनसंख्या कम होने के कारण वो करना पड़ रहा है। यहाँ तो भारत में एक अरब चालीस करोड़ लोग हैं, यहाँ तो लबालब भरा हुआ है नौजवान। पूरे विश्व के अंदर देखा जाए तो भारत सब युवा युवा भारत, युवा वाला देश है।
सबसे युवाओं वाला देश है, देश की एक तिहाई। हाँ, आप कहाँ से आओ बाबू?
मैं जी फरीदाबाद से हूँ और सहदेव यादव नाम। मैं एनसीसी सी सर्टिफिकेट था मेरे पास, मेरी मेडिकल और फिजिकल क्लियर था और मैं डेढ़ साल से इंतज़ार में था कि आज हमारी भर्ती होगी। ये डेट पे डेट देते रहे कि तुम्हारा पेपर होगा होगा, पर हमारी जो सुनवाई बिल्कुल नहीं है। और आप कह रहे हो कि जो ये चार साल वाली योजना है, इसमें बहुत बच्चे गए, क्यों ना जाएं?
आए थे भर्ती प्रक्रिया।
क्योंकि हाँ जी आए थे, क्यों ना आए? क्योंकि आपने भी, आपकी न्यूज़ चैनल देखता हूँ मैं, उस पर बता रहा था, एक आंकड़ा था कि साढ़े बाईस करोड़ आवेदन भरे गए, जिनमें से नौकरी कितनी मिली? सात लाख, सात लाख कुछ। तो उसमें जब कह रहे थे, और हमारा हरियाणा जो है ना वो नंबर वन पे चल रहा है इस टाइम, इस समय बेरोजगारी पर। और मोदी जी का कहना था कि हर साल दो करोड़ रोजगार हम देंगे, और ये कहा था, और यूँ करे one rank one rank one pension, ये सारे सिस्टम खत्म कर दिया। जो वादे थे हम अपने वादों से मुकरे हैं मोदी जी। हमारे यही हाथ जोड़ के विनती थी हमारे।
अरे यार, मोदी जी बार बार कहते हैं one one rank one pension के लिए हमने कहा था, हमने जो कुछ भी किया, ये देखो उसका क्रेडिट वो लेते हैं। और दूसरी बात यह है कि मैं उसके बारे में वन रैंक वन पेंशन में जानता हूँ, इतने सारे जो आ, पे कमीशंस थे, किसी भी, आप तो जानते हैं, किसी भी पे, सुनिए, किसी किसी भी, भी किसी भी पे कमीशन ने वन रैंक वन पेंशन की संस्तुति नहीं की थी, आपको मालूम है।
जानते हैं सब कुछ नहीं मिला, मेरे पास मैसेज है अभी, मैं दिखा रहा हूँ आपको मैसेज कल। हम्म।
हाँ?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और इसके बाद इसकी पिछली सरकार क्या
ये मैसेज आया है, एक सेकंड, ये मैसेज मैंने डिलीट नहीं किया, ये रहा, ये देखिए, ये देखो, dear Subedar Lalchand Yadav, there is no change in your pension order, pension under O R O P web one July two thousand nineteen.
कहाँ का आया with effect from 2019 से लेके अभी तक आपकी
हाँ अभी तक हमारी ये जो है, please check the my document,
अच्छा ये कहाँ से आया है?
ये स्पर्श से आता है, ये जो सी डी ए इलाहाबाद से जो कनेक्ट है, पेंशन कैलकुलेट करते हैं वहाँ से आता है ये।
अच्छा।
ये डायरेक्ट हो गई ना पेंशन, पहले बैंक में आते थे, अब ये डायरेक्ट हमारे इंडिविजुअल के उसमें आता है, फ़ोन के ऊपर बात हो जाती
हाँ तुम्हारी बात रही, कुछ कहना चाह रहे थे और?
और ये कह रहे थे जो हमारे बेरोजगारी दर सबसे ज़्यादा हमारे देश के अंदर, और ये कह रहे थे कि नौकरी में क्यों जा रहे हो उसमें, चार साल वाले में आप कह रहे थे ना कि बहुत बच्चे गए देखने के लिए, इसलिए गए क्योंकि अगर कोई दस दिन से भूखा है तो उसको अगर एक टुकड़ा मिल जाता है तो उसके लिए वो भागेगा वो। अगर हमारे यहाँ पे एक महीने की नौकरी दी जाएगी ना, उसमें भी जाएंगे बंदे, क्योंकि बेरोजगारी दर बहुत ज़्यादा है हमारे देश के अंदर। और विदेशों का।
देखिए, देश में देश में सियासत का मुद्दा, देश में मीडिया का मुद्दा, नौजवानों का, उनकी नौकरी का, उनकी बेरोजगारी का, उनकी परेशानियों का बहुत कम रहता है। शायद इसकी वजह से भी इसकी चर्चा कम होती है। लेकिन मैं बार-बार कहता हूँ, देश के राज्यों में अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, कोई ऐसा राज्य नहीं है जिसकी राज्य सरकार की परीक्षाएं, चाहे टीचर की हो, चाहे चपरासी की हो, चाहे दरोगा की हो, कोई ऐसा राज्य नहीं है जिसके कि पेपर लीक ना होते हो। पहली बात, और ये सबसे बड़ी समस्या है, लेकिन पेपर लीकेज के बारे में कोई चर्चा नहीं होती है और इसमें कोई राज्य अछूता नहीं है। जिस गुजरात मॉडल की चर्चा भारतीय जनता पार्टी करती है, उस गुजरात मॉडल में भी अभी पिछले महीने पर्चा लीक हुआ और स्थिति यह है कि दो दो बार पर्चा लीक हुआ, 20 लाख से ज्यादा परीक्षार्थी उन परीक्षार्थियों परीक्षा में शामिल हुए। गुजरात की मैं बात कर रहा हूं, और उसके बाद भी पेपर लीक होने से नहीं बचाया जा सकता। उसके ठीक बगल में राजस्थान है, उसके दो महीने पहले की बात है, दिसंबर में, दिसंबर में वहां पर्चा लीक हो गया था। झारखंड में जूनियर इंजीनियर का पर्चा लीक हो गया, अलग अलग जगहों पर। और सबसे हैरत अंगेज मामला तो उत्तर प्रदेश के एसआई का भर्ती का था, जिसमें सब इंस्पेक्टर्स की भर्ती के लिए जो लिखित परीक्षा हुई उसमें नकल मारने वालों को पकड़ा गया। तीन तीन मिनट में, चार चार मिनट में नकल मारने वालों ने परीक्षाएं उत्तीर्ण की, लेकिन बावजूद इसके इंटरव्यू और फिजिकल होता रहा और जो छात्र उसमें शामिल थे वो लगातार सीबीआई की जांच की मांग अभी तक कर रहे हैं, लेकिन सरकार ने उन लोगों को, नकलचियों को उत्तर प्रदेश की पुलिस ने पकड़ा, उनको जेल में भेजा, बावजूद इसके उस परीक्षा पर कोई फर्क नहीं पड़ा, उसकी नियुक्ति प्रक्रिया आगे जाती रही, छात्रों की मांग अपनी जगह होती रही। ये सारी बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये समय समय पर चीज़ें आती रहती हैं, लेकिन शायद आपको भी उतना याद ना हो क्योंकि इसकी चर्चा बहुत कम होती है। देश में नौजवानों की रोजगार की, नौजवानों की बेकारी की, नौजवानों की नौकरी के जो मुद्दे हैं वो सबसे ज़्यादा मजबूत हैं। हमारा देश एक तिहाई ऐसी जनसंख्या है जिसमें 30 साल से कम के बच्चे पढ़ रहे हैं। सरकारी नौकरियों की तादाद वैसे ही कम होती जा रही है और दूसरी तरफ जो स्किल्ड यानी जो कौशल से पाने वाली नौकरियां हैं उसकी बहुत चर्चा की जा रही है, लेकिन इस देश के किसान का बेटा ही हमेशा जवान बना है और किसान इतनी परेशानियों से अपने बेटे को जवान करता है और उसको सेना में भेजने का जो सपना उसके दिमाग में रहता है वो सरकारी नौकरी ही नहीं है, देश की सेवा भी है। और इसमें Agniveer योजना आने के बाद उनको धक्का लगा और ये जो सारे बच्चे आप देख रहे हैं ये सब के सब किसानों के बच्चे हैं। और आप कहाँ से आए?
मैं।